नमस्क्राइब दोस्तों लक्षमी कांथ की 94 वीडियो में आपका स्वागत है देखते हैं कौन-कौन से चीजों के बारे में बात करेंगे किस तरीके से का रियाजस्ट के बात करेंगे रिजर्वेशन ऑफ दसीट और फस्स पास्ट पर सिस्टम इंडिया में जो लोग सभा के एलेक्षिंस में फस्ट पास्ट पोस्ट सिस्टम चलता है इसके बारे में समझेंगे तो थोड़ा सा ट्रकी है यहां पर समाजना तो मैं डीटेल में समझानने कोशिश करूँगा अगे बढ़न इस पहले वीडियो पर लाइक कर बटन जूरू दबाद दिए चैनल को सब्स्राइब कर लिजे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लिजे जैनल कर दिसके जवाब दूँगा सासत टेलीग्राम पर फॉलो कर लिजे वहां रिजेस्जमन्ट फॉर तॉर अफ़ी इक यह एक सेट इन टूरिटोर्ल कॉंस्टिवेंश लेग्वाद निए बोला गया है कि हर 10-10 साल के बाद संसल होता है आपको पता है संसल होता है हर 10 साल पर होता है तो 2011 का संसल हुआ अभी इन प्रोसेसे 2021 का दाट आएगा उसके बा टो तरीके से ज्वेइंच साल के बाद आते जाते अभी बोला यह गया है कि हर 10 साल के बाद जो हमारे देश के आबादी है वो आबादी बदलेगी तो उस आबादी के बदलने के हिसाब से लोग सभा में सीटें भी जो कि फिर भाई कुछ स्टेट्स ऐसे होंगे जहां पर लोगों की आवादी बढ़ चुकी होगी तो उनका लोग सभा में रिप्रेजेंटेशन बढ़ाना चाहिए एक पॉइंट दूसरा पॉइंट क्या है कि भाईया एक स्टेट के अंदर टेरिटोरिल है उसमें भी कुछ चेंज आना चाहिए तो बात यह है कि पार्लेमेंट को यहां पर अथर्टी दी गई है कि हर दस साल के बाद हर एक सेंसेस के बाद किस तरीके से ऐलोकेशन करनी है सीट्स की लोग सभा में और किस तरीके से एक स्टेट के अंदर टेरिटोरिल इसी परपस के लिए बनाए गये थे मतलब हर दस साल के बाद आपका सेंसेस आएगा और उस सेंसेस के हिसाब से लोग सभा में कित्ती सीटे हैं और एक स्टेट के अंदर जो भी लोग सभा का अलॉट्मेंट है वहां पर कॉंस्टिटुएंसी को किस तरीके से आप सेंसेस के बाद 1972 में एक डिलिमिटेशन कमिशन ने बता दिया कि आप डिलिमिटेशन कमिशन ने बता दिया कि आपकी लोग सभा में कित्ती सीटे महां पर 540 टोटल 552 सीटे बताएगी थी 543 वैसे और यह बताए 543 प्लस तू मतलब 545 उस टाइम पर और यह बोला गया कि अलग अलग स्टेट में कॉंस्टिटुएंसी को किस हिसाब से डिसाइड के जाएगा उनकी टेरिटरी क्या क्या होगी लेकिन 1976 में जो सेंटल गॉर्मेंट थी उसने अमेंडमेंट किया और यह बोला कि अब देखिए जो भी टोटल सीट एलोकेशन है आपका लोग सभा में मतलब ओवर और लोग सभा में किस किस स्टेट को कित्ती कित्ती सीटे दी गई है अब यह 2000 यह तक हम रोक दे रह हो और हर 10 साल के बाद इन सीटों को accordingly adjust कर रहे हो तो होगा क्या कुछ राज्य की सरकारों को यह समझ में आएगा कि अगर हमको अपनी importance को बढ़ाना है पारलेमेंट में तो हमको अपनी population को बढ़ाना होगा इसके चलते बहुत सारे जो राज्य हैं वह अपनी population को बढ़ाने लेने पड़ेंगे और यह इंडिया के लिए बहुत dangerous हो सकता है चुकि इंडिया एक इतनी बड़ी country आबादी वैसे इतनी जादा है तो कहीं न कहीं population को control करना जलूरी था तो इस population को control करने के लिए एक political incentive ना जाय हर 10 साल के बाद इसके लिए सरकार ने क्या किया कि 1971 के बाद जो भी लोग समा में सीटों का allocation किया गया था और जो भी territorial constituencies बाटी गई तो उनको 2000 तक fix कर दिया बोला गया अब 25 सालों के लिए यानि 1976 से लेके 25 सालों के लिए कोई भी changes नहीं किये जाएंगे तो 2000 तक तो देखी यहां पे कुछ भी नहीं हुआ लेकिन आप 2000 के बाद देखोगे यह जो बैन था रा री एड्जेस्ट्मेंट पे इसको 25 सालों के लिए और आगे बढ़ाया गया यानि 2000 से लेके 2025 तक है नहीं आप कह सकतो अप टू 2026 था 1971 में जो आपका census आया उसके बा 2000 तक यह 543 सीटे ही रहेंगी और बाद में जब आपका 84th Amendment Act 2001 आया तब भी यहीं बोला गया कि यह 543 सीटे 543 ही रहेंगी लेकिन आप देखोगे कि 84th Amendment Act 2001 आया दोस्तों यहां पे एक चीज बोली कहीं देखे 84th Amendment Act 2001 ने बोला कि जो लोग सबा में जो 543 सीटे हैं जो कि 1971 के ब बाद नहीं बदली हैं आप यह 2026 तक नहीं बदलोगे लेकिन इन 543 सीटों को आपने अलग-अलग स्टेट को अलोकेट कर रखा है जैसे कि आपने यूपी को 80 सीटे दे रखी अभी यूपी के अंदर जो टेरिटोरियल कॉंस्टिटुएंसी उनको जब एड़ेस्ट करने बात आई तो 84th Amendment Act 2001 ने बोला कि भाई आप उनको एड़ेस्ट कर सकते हो यहां पर हो क्या रहा है हो यह रहा है कि देखो भाई ओवर ओल एक स्टेट को लोकसभा ने जितनी भी सीटे दे दी गए वो तो उतनी रहेंगी अगर नंबर ओफ सीट से इन लोकसभा बढ़ रही हो तो तो बात है जैसे कि प्रणम मुखर जी ने एक समय पर बोला था कि भाई लोकसभा में जो टोटल नंबर ओफ मेंबर से आपके एंग्लो इंडियन को हटा के बोल रहा हूं ओके तो यह जो 543 बोल देजिए 545 बोल देजिए 552 बोल देजिए कंपोजिशन ऑफ लोकसभा इससे पहले वाली वीडियो में आपको बता चुका हूं तो टोटल कंपोजिशन ने लोकसभा कि यह तो चेंज हो नहीं रह आप से जो टेरिटोरियल कॉंस्टिटूएंसी आप उसको बदल सकते हो तो एक्टिफोर्थ कॉंस्टिटूशन अमेंडमेंट अक्ट 2001 ने बोला कि आप एक काम करो 1991 के population के census के हिसाब से states के अंदर जो भी आपको कॉंस्टिटूएंसी का readjustment करना है rationalization करना है वो आप कर लो फिर उसके बाद आप देखोगे कि एक और act आएगा जिसका नाम था 87th amendment act 2003 इसने यह बोला कि आप कर सकते हो delimitation of constituencies on the basis of 2001 census and not 1991 census चुकि यह जो 84th amendment act आया था 2001 में आया था तो 2001 में census भी आ गया तो 2001 में जब census आही रहा है तो 1991 के census के साफ़ से क्यों कर रहा हो readjustment 2001 की census के साफ़ से कर लो तो यह सुविधा देदी 87th amendment act 2003 और 87th amendment act 2003 के साफ़ से फिर अलग अलग स्टेट में जो भी लोग सभा की सीट एलोकेट की गई थी उनका readjustment किया गया constituencies का किसके basis पे 2001 के census के basis तो इससे डुएल चीज़े हो गई एक तो readjustment भी हो गया census का इस्तमाल भी हो गया दूसरी जो टोटल नंबर ऑफ सीट से लोकेटेट थी लोग सभा को वह चेंज नहीं हुई तो किसी भी स्टेट को यह इंसेंटिव नहीं मिलेगा कि वह अपनी population बढ़ाने में लग जाए अपनी ताकत को बढ़ाने के लिए फिर बात करते हैं भाई रिजर्वेशन ऑफ सीट फॉर सीज और सीज देखिए हमारे देश में कम्यूनल रिप्रेजेंटेशन था आजादी से पहले अंग्रेजों ने कोई कसर नहीं छोड़ी तो मॉरले मिन्टो रिफॉर्म ले लो मॉंट फॉर्ड रिफॉर्म ले लो गॉर्मेंट अफिड आक्ट नाइटीन थाटी फाइव ले लो सब में कम्यूनल रिप्रेजेंटेशन दिया गया फाइली इंडिया जब आजाद हुआ दो तुकड़ों में बढ़ गया उसके लिए कि अंदर कम्यूनल रिप्रेजेंटेशन के सिस्टम को हटा दिया गया बट शेडूल कास्ट के लिए और शेडूल ट्राइब्स के लिए सीटों को रिजर्व किया गया उनके पॉपॉलेशन के रेशियों में तो यहां पर यह बोला गया कि देखिए लोग सभा में जो सीट हैं इन से कितनी सी के लिए कि इस बात कड़ेशन को रिप्रेजन कर रहे हैं तो एक स्टेट में और एक यूँट टरिटरी में कास्ट और शेडूल कास्ट की जितनी भी ही आप कह सकते हो कि population के insert parent में सीट के जैंगी यह . चृट ऐसटी के लिए और यह ऑगर लग्ध Cum लगउपालल्ग तो मोहनलालगंचelson के बात कर लो मोहनलाल गंब सकता है कि किसी एक Donald कांडिडेट करिजर हो जाये किसी कन डिडेट के में यह Scroll हो सकता है नि mandate तो आपको समझ में आ गया होगा कि जो सीटों का रिजर्वेशन है इसमें अभी पार्लेमेंट में भी दिया गया है उसके बाद आगर आप बात करो तो औरिजिनली यह बोला गया था कि इस रिजर्वेशन को 10 साल के लिए चलाएंगे 1960 तक लेकिन उसके बाद से आप देख सक और नाइंटीफ अमेंडमेंट एक 2009 ने जो 2010 में रिजर्वेशन खतम होने वाला था इसको बढ़ा के कब तक बढ़ा दिया दो अब ही 2020 वाला जो सिस्टम है जो यह खतम होने वाला था रिजर्वेशन का पार्लेमेंट में स्सीट का उसको वन हंडेड़ एंफ है यह स्टमर के लिए तो उसके लिए जितने भी वाटर है सब डालेंगे यहां पर कोई कास्ट के बेसे पर एलेक्टुरेट नहीं डिसाइड है तो आप किसी धरन के हो किसी भी जाती के हो किसी जंडर के हो इस बात से कोई फरक नहीं पड़ता आप कि ऑन्याहां जो चाहे जाए वो जनरल कोटे से खड़ा है आप सब उसकी वोटिंग में अपना वोट डालोगे और एक सीस्ट को इस बात से किसी भी तरीकी से डिबार नहीं किया जा सकता है कि वो किसी जनरल की कोटी पे लड़ सकता है तो एक जनरल के टेगरी के कोटे पे भी एक SCST candidate लड़ सकता है बाशरते उसको पार्टी का टिकट मिल जाए या वो एक independent candidate की तरह भी लड़ सकता है तो यहाँ पे जो 84th amendment act 2001 था दिस प्रवाइट प्रवाइट पर रिदेखो आप को डिदेखो आप और 1991 में जो अलग अलग स्टेट में सीजटी का प्रपोर्शन निकल के आ रहा था उस असे पर लेकिन फिर आगा एटीस सेवंट्मेंट्म्न ट्थ दोहजार तीन ने बोला कि अब आप जो रिएज़ेश्ट्मेंट करते हैं वह करो दोहजार एक के सेंस में और वैसी बात स्ट स्टेट वाइड जो स्ट के डाटा वो बदल गया होगा तो 2001 के सेंसस के हिसाब सही आप स्ट की सीट होगा रिजर्वेशन भी करो अलग-अलग स्टेटों में ठीक है तो 84th Constitutional Amendment Act और 87th Constitutional Amendment Act 2003 से कन्फ्यूज होने की जरूत नहीं है काफी सिंपल है बस याद स्टेट का जो इंटर्नल टेरिटूरल री अजस्मेंट वह होगा और स्टेट के अंदर जो सेंस के साफ से चेंज किया जाएगा बट जो ओवर ऑल टोटल सीट से उनको नहीं चेंज किया जाएगा ताकि पॉपलिशन लिमिटिंग मेजर्स को प्रॉपर तरीके से इंप्लिमे राजसभा की मैंने आपको बताया कि राजसभा की मेंबर को कैसे चुना जाता है प्रपोर्शनल रेप्रेजेंटेशन बाइमींस ओ सिंगल ट्रांसफरेबल वोट क्या है तो आप प्रेजिडेंट वाली वीडियो देखिए जहां पे मैंने प्रेजिडेंट का मैनर आफ एल लिए बात करना ज़रूरी एक स़जह के लिए लिए लेकरी इनदर क्यों होता है दियों के प्रीविकिडेंटेशन को AG इसा की में इस इस सिंगल मेंबर कॉंस्टिटुएंसी के लिए जब वोटिंग डलवाई जाएगी जो केंडिडेट में जॉर्टी ओफ दे वोट्स लेके आएगा उसको अलेक्ट माना जाएगा तो यह जो सिंपल में जॉर्टी सिस्टम है रेप्रेजेंटेशन का यह पूरे मिले आपके कॉंग्रेस को तो कितने हो गए आपके 75 हो गए और 25 वोट आपके बटे किसके पास बीस पी बहुजन समाजवादी पार्टी को यहां पर मेजॉर्टी किसके पास आ गई बीजेपी के पास प्रॉपर मेजॉर्टी है चुकि अगर सौ लोग वोट डाल रहे हैं तो प्रॉपर मेजॉर्टी कम से कम 50 की होनी चाहिए लेकिन बीजेपी की केंडिडेट को 40 मिले हैं तो अगर मौनलाल गंच की कॉंस्टिटिवेंसी में वोट हुआ बीजेपी का केंडिडेट 40 लेके गया कॉंग्रेस 35 लेके गया बीएसपी सपा के वर 25 लेके जा पाए तो यहां पर आप देखिए यह जो बीजेपी का केंडिडेट जीता है ना 40 वोट लाके यह पूरे एलेक्टोरेट को रेप्रेजेंट नहीं कर रहा है बहुत सिंपल चीज है ठीके ना यह 40 लोग ऐसे थे जो यह नहीं चाहते थे कि यह केंडिडेट जीते बट फिर भी यह जी तो यह एक कमी बताई जाती है आपका फस पास्ट फोर्स सिस्टम की जो आपके टेरिटोरियल कॉंस्टिट्वेंसी लोगसभा के एलेक्शन के लिए चुना जाता है अभी इस तरीके के डिफेक्ट को पूरा करने के लिए प्रपोर्शन रिप्रेजेंटेशन के सिस्टम को लेकर आसकता है ने प्रपोर्शन रिप्रेजेंटेशन के च्छी में इस तरीके हैं इस प्रहब्लम बात यह नई थोड़ेक्टी सिस्टम अभी दोनों को सम्झाना भी अपने आप में बड़ी बात है तो उनका सम्झाना तो अभी आप बूली जा तो दो तरीकी के प्रपोर्शन रिप्रेजेंटेशन ने एक हो गया सिंगल ट्रांसफरेबल वोट से होता है स्टेट लेजिसलेटिव काउंसिल का जो एलेक् क्या रहे हो यह तो गड़बढ है यहां तो जो चुन के आएगा वह पूरे एलेक्टोरेट को रिप्रेजेंटी नहीं करेगा लेकिन बात यह है कि कॉंस्टिटूशन ने लोग सभा के लिए प्रपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन को नहीं चुना इसका रिजन क्या है पहली चॉइस पर दूसरे का नाम लिया तीसरे चॉइस पर तीसरे का नाम लिया इसकी काउंटिंग हुई तो यहां पर पहली बात तो देखिए आज के डेट में दोस्तों पैसे कितना हद तक आपकी वोटिंग पैटरन को एफेक्ट करता है किसी को दारू का खंबा देदो तो व अब का में तो ऑफिए सिस्टम को समझ पाना एक बड़ी चीज वाद दूसरी चीज यह है कि देखें परल्लिमेंटरी सिस्टम को वैशी जदा पॉलिटिकल पार्टी होती अगर प्रमुंशन रिप्रिजम के सिस्टम को आप ले आ हो गए तो और पॉलिटिकल पार्टी आन आगर 50 28 में Assistant पॉअट और में जिस सीटे और बहुतं पॉलीटिकल पॉलॉट्टि को उस प्रोपलो से मेरशसे पहली बात तो बहुत मेह गार निंदोर सी दूसरी बात लोगों को समझत अरुन तीसरी बात प्रपोर्शन रेप्रेजेंटेशन सिस्टम में फस्ट पास तपोस सिस्टम आप करनी रहे हो तो भाया एक टेरिटोरिल कॉंस्टिट्टिट्टिएंसी जिसमें 50 लाख वोटर से और आपने वहां पे 10 मेंबर को अलोकेट किया तो यह 10 सीटें 50 लाख में जो भी पॉलिटिकल जो वोटर और रेप्रेजेंटेटिव के बीच में इंटिमेट कांटाक्ट होता वह तूट जाएगा कभी-कभी होता है ना कि किसी एक पर्टिकुलर इलाके में एक आदमी ने बहुत अच्छा काम किया होता है तो उस पर्टिकलर इलाके के लोग उस आदमी को बहुत यह होता है तो एक कॉंस्टिट्वेंसी में जहां बहुत सारे लोग वोट डाल रहे हैं वहाँ पे कुछ नंबर ऑफ सीटों को जितना भी पॉलिटिकल पार्टी में वोट जीता है उसके प्रपोर्शन में बाट दिया जाएगा तो यहां पे किसी एक परसन का औरा नहीं च चलेगा यहां पे ग्रुप इंट्रेस्ट प्रमोट होगा तो एक पॉलिटिकल पार्टी जो छोटा सा ग्रुप ऑफ वोटर को कमांड करती है वह इस बैसे लगेगी चलो हमको बास एक दो वोट तो आई जाएंगे तो वहां पे पॉलिटिकल पार्टी की चलेगी एक इंड प्रपोर्शन रेप्रेजेंटेशन की कुछ नुकसान है ठीक है दोस्तों फस्ट पास्ट पर सिस्टेम यहां पर हमने खतम किया अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे डियोरेशन आप टू हाउस के बारे में थैंक यू फो वाचिंग प्लीज इस वीडियो को शेयर कर खेव ग्रेट टे गूट बाइ